आशा करता हूँ आप सब बहुत अच्छे होंगे। मेरा नाम है सिद्धांत अग्निहोत्री, Study Glows पे आपका बहुत बहुत स्वागत है। आपका पैसा कितना सेफ है? ग्लोबल बैंक crisis सामने खड़ी हुई है, हम बात करेंगे। मैंने आपको S V B Silicon Valley Bank पे सबसे पहले न्यूज़ मैंने ही दी थी और बहुत ही सिंपल तरीके से मैंने आपको समझाया था। थोड़ा सा उसमें और डीप डाइव इन करेंगे और क्या होता है सारी चीज़ें हम देखेंगे। तो crisis हम सबको पता ही है कि एस वी बी डूब ही गया है, डूबा तो नहीं है, खतरा है, टेक ओवर किया हुआ है और बेसिकली टेक स्टार्टअप बैंक है। अब क्योंकि टेक स्टार्टअप बैंक है तो जितने भी टेक स्टार्टअप अपना पैसा यही रखते हैं क्योंकि इंटरेस्ट ज़्यादा देता है, ढाई परसेंट का इंटरेस्ट दे रहा है अभी अब, ठीक है। तो इसीलिए सारी कंपनीज ने यहाँ पे पैसा अपना लगा दिया है। तो अब अच्छी खासी जो फंडिंग मिलती है 2020 2021 जितनी भी फंडिंग मिली, बाहर से पैसा छप रहा था, यहाँ पे रख दिया। एक और चीज़, NCERT का कोर्स हमारा लॉन्च हो गया है, History का कोर्स हमने Polity अपडेट कर दी है, History और Geography में अपडेट कर रहा हूँ। प्रीलिम से पहले पहले कोर्स खत्म हो जाएगा, परसों तक सेल है, एक अप्रैल से क्लासेस शुरू होगी। NCERT कूपन कोड यूज़ करेंगे, आपको 25% ऑफ मिलेगा। ओल्ड NCERT ऑलरेडी मैंने, मतलब मैंने तो नहीं, सोहेल सर ने अपडेट कर दी है, तो फटाक से कोर्स को अवेल करें। तो एसवीबी तो डूबा, अभी सिग्नेचर बैंक डूब गया, ठीक है। फिर उसके बाद क्रेडिट सुइस पे बहुत बड़ा खतरा मंडरा रहा है। तो ये एक कहते हैं ना कंटेजियन बीमारी है ये, और अमेरिका में एक के बाद एक धड़ाधड़ बैंक डूबते हैं। इधर आरबीआई के शक्तिकांत दास को ग्लोबल बैंकिंग अवार्ड मिला है, क्या मिला है, बहुत अच्छी बात है। लेकिन दोस्तों ये इतना आसान है नहीं जितना आपको लगता है। हम बात करेंगे अब एसवीबी जो कस्टमर है उनका जो ये पूरा का पूरा टेक स्टार्टअप ही बेसिकली इनका जो कस्टमर बेस है, एसवीबी ने अच्छा खासा 88 बिलियन डॉलर, देखिए ये इकोनॉमी का लेक्चर है तो मैं आपको कोशिश करूँगी बहुत ही आसान शब्दों में चीज़ें समझाने में। या मॉर्टगेज बैक्ड बॉन्ड्स, देखो सिंपल सी बात है, यहाँ पे क्या हुआ है, एसवीबी के पास खूब सारा पैसा था, उसने बॉन्ड्स में डाल दिया, फेड ने बार बार इंटरेस्ट बढ़ाए, उसको रिटर्न उतना आया नहीं। इधर जो इन्वेस्टर्स है वो अपना पैसा पुल आउट करने लगे। सिंपल सी बात है, मैंने आपको खूब पैसा दिया, मैंने आपको पैसा दिया, आपको लगा कि बहुत अच्छा रहेगा, सब कुछ बढ़िया है और मेरा पैसा आपके पास है, तो आप उसको आगे इन्वेस्ट कर दोगे। अब जब आप उसको आगे इन्वेस्ट करोगे तो आप इस उम्मीद से करोगे कि आपको रिटर्न आए, लेकिन रिटर्न आएगा नहीं। अब मैं क्या करूँगा कि मेरा पैसा वापस दो, मुझे ज़रूरत है, तो अब आपको मुझे पैसा वापस देना बाय हुक और बाय क्रुक, कैसे भी करके, ठीक है। तो अब आप वो पैसा यहाँ पे इन्होंने अपने एसेट बेच दिए, ठीक है, और जो इनकी बॉन्ड यील्ड थी वो लगातार गिरते। अब देखिए मॉर्टगेज बैक्ड बॉन्ड्स की अगर बात करें तो ये वही चीज़ है, ठीक है। हुआ क्या कि देखिए एसवीबी इतना खबरों में इसलिए है क्योंकि एक जो एवरेज बैंक है वो डेढ़ परसेंट के करीब इंटरेस्ट रेट देता है। मतलब अगर मैंने आपको पैसा दिया, डेढ़ परसेंट मुझे इन रिटर्न मिल रहा है। बैंक में आप सेविंग्स अकाउंट अकाउंट खोलते होंगे तो उसमें आपको पैसे पे इंटरेस्ट मिलता है। एसबीआई जैसे हर पच्चीस, अभी पच्चीस मार्च आ रहा है तो एसबीआई पे इंटरेस्ट लगेगा, देखते रहना, हर तीन तीन महीने पे क्वार्टरली इंटरेस्ट लगता है।
ऐसे ही सिलिकॉन वैली बैंक पे भी है, लेकिन सिलिकॉन वैली शायद 2.56 परसेंट इंटरेस्ट था, ठीक है, ये इतना इंटरेस्ट देता था, मतलब बहुत ज़्यादा। तो इसीलिए भर भर के पैसा यहाँ आने लगा। पूरी दुनिया के स्टार्टअप, भारत में भी खूब सारे टेक स्टार्टअप आए। देखिए अभी भी शार्क टैंक देखते हो कि नहीं, वहां पे सब टेक स्टार्टअप आता है, ऐप बना रहा है, कोई वेबसाइट बना रहा है, सब टेक है। तो टेक स्टार्टअप आए तो उन्होंने अच्छा खासा पैसा दिया। अब ये ढाई परसेंट बेटा उसके लिए बहुत ज्यादा हो जाएगा ना, जिसके हजार करोड़, हजार करोड़ के करीब, मान लो जैसे कोई एक मेरी कंपनी है Study Glows सॉफ्टवेयर लिमिटेड, ठीक है, अब मैंने हजार करोड़ रुपए जो मेरी फंडिंग मिली मैंने एसवीबी पे जमा कर दी और उसमें मुझे ढाई percent, two point five percent interest मिल रहा है, पच्चीस करोड़, पच्चीस करोड़ हुआ ना, ठीक है। तो आप ये समझो कि इतना भयानक अगर मुझे इंटरेस्ट रेट मिल रहा है तो मैं अपना पैसा यहीं पे ही तो जमा करूंगा ना, ठीक है। अपना पैसा मैं यहां पे पैसा जमा किया, मुझे खूब पैसा मिला और वो पैसा सोचिए हजार करोड़ का पच्चीस करोड़ और मुझे मिल गया, वो मैं अपने बिजनेस में लगाऊंगा। तो इसीलिए जितने भी टेक स्टार्टअप है उन्होंने एसवीबी में पैसा लिया। अब होता क्या है कि जो ये एसवीबी है इनके पास खूब सारा पैसा आ गया, तो ये क्या करेंगे, ये आगे इन्वेस्ट करेंगे। भाई देखो <laughs> इन्होंने बोल तो दिया है कि 2.56 परसेंट तुमको देंगे, सिद्धांत अग्निहोत्री, तुमने हमको दिया है पैसा तो इतना इंटरेस्ट तुमको मिलेगा। अबे तो ये 2.56 परसेंट को मिलना भी तो चाहिए। भाई मैंने तुमसे बोला कि तुम मुझे पैसा, तो मैं तुमको पैसा इतना रिटर्न में दूंगा, एक का डबल, तो डबल में लाऊंगा कहां से? मुझे भी तो कहीं ना कहीं मेहनत करनी पड़ेगी ताकि मैं तुमको डबल दे सकूं। भाई बैंक ऐसे ही पैसा कमाते हैं। बैंक, पहले तो बैंक का कंसेप्ट समझिए, बैंक पैसा कैसे कमाते हैं, ठीक है, तब आप समझ पाएंगे। बैंक भाई देखो, बैंक के पास पैसा आता है, जैसे मैं हूं सिद्धांत अग्निहोत्री गए, बोला महाराज मेरे एक लाख रुपए आप यहां पे जमा कर दो, तो बैंक बोलेगा ठीक है। अब बैंक मुझे कितना इंटरेस्ट रेट लेगा, मान लो मुझे एक परसेंट इंटरेस्ट रेट दे रहा है, समझ रहे हो। अब ये बैंक एक लाख रुपए आगे लोन पे दे देगा, बैंक खाली लोन से ही पैसा कमा सकता है, ये इनके पास एक जरिया है, सबसे ज्यादा पैसा इनका लोन से ही आता है। अब समझो कि ये उस लोन पे आठ परसेंट इंटरेस्ट रेट चार्ज करेंगे, समझ रहे हो। अब आठ परसेंट इंटरेस्ट रेट, मुझे एक परसेंट दे दिया इन्होंने, इनके पास कितना बचा, सात परसेंट बैंक का पूरा। तभी अश्नीर ग्रोवर सही कहते हैं कि बैंकों की मोनोपोली होने वाली है बेटा, समझ रहे हो, बैंक से ही सबसे ज्यादा पैसा, तो यही हिसाब किताब है। तो यही एसवीबी भी नहीं भी किया, ठीक है। लेकिन इतना इंटरेस्ट आपको देना, आप इंटरेस्ट देने के लिए आपके पास क्या है, जैसे आपके पास खूब सारा पैसा है, या तो आप अपना पैसा लगा दो। जैसे कई बार ऐसा होता है ना कि अपना पैसा लगाना रिस्की होता है, जैसे आपके पास पैसा आया डिपॉजिटर का, भाई पहली बात तो वो डिपॉजिटर का पैसा है तो आप डायरेक्ट उसको नहीं लगा सकते। इंस्टेड इन्होंने क्या किया, इन्होंने बॉन्ड्स निकाल दिए, और ये बॉन्ड जो थे वो मैच्योरिटी वाले थे कि 10 साल में ये मैच्योर होंगे। तो अब मैच्योरिटी वाले बॉन्ड्स जो हैं इन्होंने निकालने शुरू कर दिए 2021 में। अब इसको कहते हैं मॉर्टगेज्ड बैक्ड बॉन्ड्स, ठीक है। मॉर्टगेज पता ना, जब आप कुछ गिरवी रखते हो, तो ये क्या थे, इन्होंने बॉन्ड्स निकाले, इनको लगा उससे रिटर्न आएगा, लेकिन रिटर्न आए नहीं क्योंकि फेड ने इंटरेस्ट रेट बढ़ाने शुरू कर दिए, तो वैल्यू गिरती गई।
समझिए आप, ये हिसाब किताब रहा है। अब फेड ने इंक्रीज इंटरेस्ट रेट, अब भैया साढ़े चार सौ बेसिस पॉइंट्स तक एक साल में इंटरेस्ट रेट बढ़ गए, समझ रहे हो। आरबीआई में तो कितना पचास बेसिस पॉइंट तक अभी तक चेंज आया है, पचास, ऐसे ही है ना। लेकिन यहां पे तो भैया साढ़े चार सौ। भाई देखो कैसे चल रहा है, पैसा हटाना होता है ना, इकोनॉमी से पैसा हटाना होता है। इंटरेस्ट रेट भाई, जैसे एक पापा जी होते हैं, जैसे अमेरिका में ये फेडरल रिजर्व है, ये पापा है, बाकी सब इनके छोटे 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 पुत्र हैं, बच्चे हैं, मेरे बच्चे ही है। तो ये छोटे छोटे बैंक्स है, बैंक ऑफ अमेरिका हो गया, ये एसवीबी हो गया, सिग्नेचर, ये सब छोटे छोटे बच्चे हैं। तो अब ये फेड क्या रेपो रेट लेगा इनसे, ये सब पूरी दुनिया में यही चलता है। रेपो रेट, रेपो रेट क्या कि भाई पैसा, मतलब आप अगर इनसे पैसा उधार ले रहे हो, पापा जी से अगर आप पैसा उधार ले रहे हो तो आपको पापा जी आपसे कुछ इंटरेस्ट लेंगे पैसे पे, रीपर्चेजिंग रेट जिसको बोला जाता है, समझ रहे हो। तो अगर मान लो कि जैसे सपोज करिए कि सौ रुपए जो है पापा जी हमको दे रहे हैं और बोल रहे हैं कि बेटा इसका इंटरेस्ट तुमको दस रुपए देना है, ठीक है, लेकिन अभी मेरे पापा जी ने बोला कि अब इसका इंटरेस्ट तुमको बीस रुपए देना है, तो मैं क्या करूंगा, मैं जो सौ रुपए आगे लोन पे दे रहा था वो और बढ़ा दूंगा, ठीक है, वो और ज्यादा, यानी कि इंटरेस्ट और ज्यादा महंगा हो जाएगा। यही बैंक करते हैं, जब भी रेपो रेट बढ़ता है बैंक अपना इंटरेस्ट बढ़ा देते हैं। इससे क्या होता है, आप लोन नहीं लोगे। अब जब आप लोन नहीं लोगे तो आपके लिए बहुत बड़ी, आपकी ईएमआई महंगी हो जाएगी, ईएमआई महंगी हो जाएगी। जैसे मैं मान लो कि मैं हूं, जैसे मेरा दोस्त का मैं एग्जांपल लेता हूं, अब उसकी एलआईसी से ईएमआई चल रही है, अब ऐसे तीस हजार किस्त जाती थी, कहता भाई सिद्धांत हालत खराब हो गई है, सैंतीस हजार, एकदम से मुझे मैसेज आया मेरी सैंतीस हजार किस्त कट रही है। क्यों? क्योंकि आरबीआई ने रेपो रेट बढ़ाया और इसकी वजह से बैंक में इंटरेस्ट रेट बढ़ा, अब उसकी वजह से ईएमआई बढ़ गई। अब अगर मान लीजिए आपको ज्यादा पैसा खर्च करने पड़ रहे हैं तो क्या है, आप पैसा सेव करोगे, आप फालतू जगह पे पैसा नहीं खर्च करोगे। अगर मुझे एप्पल का फोन सत्तर हजार रुपए का है, अस्सी हजार रुपए का है, तो मैं वो बहुत बाद में लूंगा। अब जो आप पैसा फोन खर्च करने में या घूमने में लगाने वाले, तो वो आपने पैसा बचा लिया। तो आप फोन वाले तो बोलेंगे भाई यार ये तो मेरा कस्टमर था, ये तो आया ही नहीं, इसने तो पैसे ही बचा लिए ईएमआई के चक्कर में। तो वो क्या करेंगे, वो अपने और प्राइस गिरा देंगे अपने फोन को। इससे क्या होता है, इन्फ्लेशन, अब देखिए महंगाई कंट्रोल हुई, समझ गए, ऐसे महंगाई कंट्रोल होती है, इन्फ्लेशन is controlled, खत्म, पैसा हट गया, जो पैसा ज्यादा सर्कुलेशन में था हटा। यही आरबीआई करता है, यही फेड करता है, और यही इन्होंने किया। लेकिन इसका असर इस पे आया, क्योंकि इनको लगा, एसवीबी को लगा कि भैया सब चंगा सी, हम इंटरेस्ट ज्यादा देंगे, पैसा है ही हमारे पास, बॉन्ड्स छापते रहो, बॉन्ड्स में इन्वेस्ट करते रहो, लेकिन ऐसा हुआ ही नहीं, तो गड़बड़ हुई। तो इसीलिए सिग्नेचर बैंक और बाकी सब पे, अब देखिए ये सिग्नेचर और बाकी क्रेडिट सुइस के भी भाई चौबीस परसेंट से ऊपर गए थे, है ना। तो ये नेक्स्ट कैजुअलिटी बना। तो अब अमेरिका में ये बहुत बड़ी दिक्कत आने वाली है, क्योंकि प्रॉब्लम ये है ना कि अमेरिका में बैंक डूबता है तो धड़ाधड़ डूबते हैं, एक के बाद एक डूबता है। अब भैया तो उन्नीस सौ उनतीस का ग्रेट डिप्रेशन जब आया था तो बैंक ही तो डूबे थे, और ये सब वो लोग हैं जो इकोनॉमी में पीएचडी, बड़ी हार्वर्ड की डिग्री लेके, ऑक्सफोर्ड की डिग्री लेके घूम रहे हैं। अब जितने भी बेंगलुरु बेस्ड स्टार्टअप हैं उनके ओवरसीज बैंक अकाउंट्स है एसवीबी में। अब भाई देखो दो कंडीशन है, या तो इनका पैसा वापस कर देंगे, अगर इनका पैसा वापस कर दिया तो ठीक है, और नहीं किया तो फिर इनको बहुत बड़ी प्रॉब्लम होने वाली है, ठीक है। इससे भाई सिंपल सिंपल सी बात है भाई, कंपनी पे असर पड़ेगा। तो बहुत सारे यही बोला कि हम अपने बैंक डिपॉजिट्स को एक्सेस कर ही नहीं सकते क्योंकि अब सब कुछ रेगुलेशन में। लेकिन आपको बता दो कि भारत में क्या होता है ना कि जैसे आ, नहीं, अमेरिका में क्या होता है, अमेरिका में पैसे वापस मिल जाते हैं, अच्छी बात यह है। अमेरिका में कितनी भी प्रॉब्लम आए, अमेरिका के लॉज इतने स्ट्रिक्ट हैं कि वो उसे उबर जाता है। 2008 की फाइनेंशियल crises किसी भी देश में आई होती तो उसे उभर नहीं पाता। अगर भारत में भी आई होती ना तो भारत के भी बैंड बच जाती, लेकिन अमेरिका क्योंकि उसके स्ट्रक्चर फंडामेंटल्स इतने स्ट्रांग है कि वो उसे उबर जाएगा। तो ये जो crises है, जो भाई भारत में बैंक शेयर्स है, सिंपल सी बात है यार भाई, देखो कहीं पे भी crises होगी इन्वेस्टर्स तो अपना पैसा निकालेंगे ही ना, कहीं पे भी crises आ रही है भाई। जैसे मान लो कि मेरा एक स्टार्टअप है, मैंने एसवीबी में भी इन्वेस्ट किया हुआ है और मैंने शेयर मार्केट में भी लगाया हुआ है, वहां पे अगर मेरा प्रॉब्लम हुई तो यहां से मैं पैसा निकालूंगा उठा के। तो अब ये जो शेयर्स हैं उसमें भी तो प्रॉब्लम आई ना, हर जगह आएगी ये, क्योंकि पूरे इंडियन बैंक्स भी ऐसे ही चल रहे हैं। मतलब बैंकिंग का जो फंडामेंटल्स वो एक ही रहते हैं, वो थोड़ी ना चेंज होंगे। Depositors and investors fear that the failure of large bank anywhere can have a contagion effect. Contagion effect होता है भाई, पूरी अमेरिका में फाइनेंशियल crises आई, आइसलैंड रातों रात बैंकरप्ट हो गया, ग्रीस के पास पैसा ही नहीं बचा, भारत का आईसीआईसीआई बैंक ने अच्छा खासा इन्वेस्ट करके रखा हुआ था, क्योंकि बैंक्स भी तो इन्वेस्ट करते हैं ना, ऐसा तो है नहीं, बैंक्स भी इंटरनेशनल इन्वेस्ट करते हैं, बॉन्ड्स में इन्वेस्ट करते हैं। अब इन्होंने तो mortgage held to maturity available for sale, दो तरीके के बॉन्ड्स होते हैं। हेल्ड टू मैच्योरिटी मतलब ये है कि मैंने आपको बॉन्ड दिया, सर लो बॉन्ड पकड़ो, दस साल बाद आना मेरे पास, दस साल बाद तुमको पैसा देंगे, तब तक तुम्हारा पैसा मेरे पास है, अगर इसको बीच में ले जाने चाहते हो तो खूब पैसा लूंगा, ठीक है। अवेलेबल फॉर सेल मतलब सेल करते रहो, कभी भी इसको सेल कर सकते हो, लेकिन इनका मैच्योरिटी वाला था। <laughs> एसबीआई ने बोला कि दस साल बाद आना, पैसा तुमको अच्छा खासा देंगे, लेकिन इन्हीं के ही दस साल अभी पूरे ही नहीं हो पाए हैं, हालत खराब है इनकी। यही चीज है। अब बॉन्ड यील्ड्स, बॉन्ड यील्ड्स मैं कई बार समझा ही चुका हूं भाई, क्या होती है बॉन्ड यील्ड्स, बॉन्ड्स होता क्या है, बॉन्ड बॉन्ड कह रहे हो सर, कहा जेम्स बॉन्ड नहीं, bond simple piece of paper है बस। मुझे तुम सौ रुपए दो, एक साल बाद मैं तुमको एक सौ दस रुपए वापस कर दूंगा, खत्म, यही है बॉन्ड, एक पीस ऑफ पेपर है। अब जैसे सरकारी बॉन्ड, जैसे बॉन्ड दो तरीके के होते हैं, एक तो होता है सरकारी गवर्नमेंट और एक होता है प्राइवेट कॉर्पोरेट। अब गवर्नमेंट में रिस्क कम होता है लेकिन रिटर्न कम मिलते हैं, सरकारी काम है ना, सरकारी काम में आप समझिए कि रिस्क कम होगा क्योंकि सरकार डूबेगी नहीं, लेकिन रिटर्न भी कम देगा वो। अब लेकिन अगर आप प्राइवेट में जाओ, जैसे रिलायंस के बॉन्ड या अडानी, अभी आपने अडानी का देखो, प्राइवेट आपको रिस्क बहुत, रिस्क ज्यादा है उसमें, जैसे अडानी का हुआ ना, ठीक है, लेकिन उसमें कभी आपने देखा एसबीआई का डूब गया या पीएन, नहीं, उसमें रिस्क ज्यादा है प्राइवेट में, लेकिन रिटर्न्स हाई हैं, रिटर्न्स आपको तुरंत मिलेंगे, ठीक है। अब बॉन्ड यील्ड जैसे सौ रुपए अगर मैंने आपको दिए और दस रुपए आपको मैंने कहा कि मतलब आपको सौ रुपए का बॉन्ड दिया कि सौ रुपए मुझे दो, मैं एक साल बाद तुमको दस रुपए दूँगा, तो ये दस रुपए इसकी यील्ड हो गई जो आप उस पर कमाए हैं, ठीक है। अब हमेशा याद रखिएगा कि जब भी बॉन्ड रेट बढ़ता है यील्ड घटती है और इसका वाइसा वर्सा होता है। जब भी इकोनॉमी जाती नीचे जाती है ना, तो हमेशा जो है यील्ड जो है वो बढ़ने लगती है। तो जो राइज इन इंटरेस्ट रेट है, two problems in the bond market. 13 yield on India benchmark 10 years government bond declined by 6 basis point, 7.3%, fall of 11 basis point, ठीक है ना, in less than a week. The yield on 5 years bond fell by 7.30% before closing at 7.33%. तो देखिए घट रही है। चलिए इसका भी मैं कंसेप्ट आपको बता ही देता हूँ थोड़ा और अच्छे से। देखिए इसमें यही है, जैसे मैंने आपको बताया बॉन्ड यील्ड क्या होती है। अब जैसे क्या होता है ना, जब इकोनॉमी नीचे जाती है, जैसे अभी इस समय है, जैसे एसवीबी क्या है वो खत्म हुआ, ध्यान से समझिएगा, जैसे एसवीबी अमेरिका में है, लेकिन अमेरिका की crises जो है वो भारत को कैसे इंपैक्ट कर रही है? भारत को ऐसे इंपैक्ट कर रही है कि जब भी फाइनेंशियल crises इतनी बड़ी हमको दिखती है तो शेयर मार्केट से पैसा निकाल लिया जाता है, ठीक है। तो शेयर मार्केट से जो पैसा है वो निकाल लिया जाता है और डाल दिया जाता है बॉन्ड मार्केट में, क्योंकि बॉन्ड बहुत सेफ होते हैं। शेयर तो शेयर है, लेकिन बॉन्ड बहुत सेफ होते हैं कि इस पे हमको फिक्स्ड इंटरेस्ट मिल, नहीं मिलना है। तो इन्वेस्टर्स अपना पैसा निकाल के बॉन्ड में डालेंगे। अब एक बात बताओ कि आज से दो साल बाद जब कोविड आया था तब तो मार्केट बढ़िया था, तो अगर मैंने सौ रुपए का बॉन्ड खरीदा, समझ रहे हो ना, यील्ड मुझे दस रुपए की मिल रही थी, यानी कि एक सौ दस रुपए मिलने थे। लेकिन अभी क्या हुआ है कि बॉन्ड की एकदम डिमांड बढ़ गई है। क्यों? क्योंकि इसकी वजह से मैंने बताया ना, शेयर मार्केट से पैसा निकाल के सब जगह बॉन्ड में लगा दिया, तो बॉन्ड की डिमांड बढ़ गई। जिस चीज की डिमांड बढ़ेगी उसके प्राइसेस बढ़ेंगे। तो अब ये बॉन्ड एक सौ दस रुपए का हो गया, तो जो बॉन्ड मैंने सौ रुपए का लिया था आज उसकी क्या कीमत एक सौ दस रुपए की हो गई। तो यानी कि जिस, जो इंसान आज इसको खरीदेगा वो महँगे पे खरीदेगा ना, लेकिन यील्ड तो उसकी दस ही रुपए है ना, मिलना ग्यारह रुपए चाहिए था लेकिन मिला तो उसको दस ही रुपए, समझ रहे हो? तो ये हिसाब किताब है। तो इसीलिए बॉन्ड यील्ड जो है वो घटती हुई दिखाई दे रही है और ये कोई बहुत अच्छी बात नहीं है, ठीक है। इम्प्लीकेशन ये तो चलिए मैं आपको बता ही चुका हूँ, the interest rate in the market rise, investors will not buy old bonds. भाई क्यों? देखिए अब ये जो जैसे एसवीबी एक पे आप देखिए, अब ये इनके बॉन्ड कोई खरीदेगा ही नहीं भाई, नए नए बॉन्ड्स आ गए हैं, नए नए इंटरेस्ट रेट आ गए हैं। तो इन्वेस्टर्स कभी भी अगर मान लीजिए कि इंटरेस्ट रेट मार्केट में ऊपर जा रहे हैं तो भाई हम नए बॉन्ड खरीदेंगे ना, उसमें नए बढ़िया स्कीम होगी, ठीक है। हम ओल्ड वंस को क्यों खरीदेंगे, ठीक है, क्योंकि उसमें ज्यादा इंटरेस्ट रेट होगा। जय भी जो मैंने अभी आपको समझाया, as a result the price of your bond will not be lowered to increase its yield, ठीक है। When the prices is lowered the coupon rate increases because of the coupon. वही जो आपको जैसे दस साल का, दस साल का अगर बॉन्ड होता है ना, तो दस दस रुपए के आपको कूपन मिलते हैं। ये कूपन मिला, फिर एक अगले साल के लिए दस रुपए का और कूपन मिला, फिर दस रुपए का कूपन मिला, फिर दस रुपए का कूपन मिला, तो ये हिसाब किताब होता है। The coupon rate increases because of the lower face value, thus increasing the bond yield, जैसा कि हमने बताया, ठीक है। डिमांड ज्यादा होगी, बॉन्ड यील्ड बढ़ेगी। And such a rapid rise in rate such a short time cause the market value previously issued bonds, corporate bonds और government to fall. Simple, demand बढ़ेगी, प्राइसेस नीचे जाएँगे ही जाएँगे।
चलो, तो क्या डिपॉजिटर का मनी सेफ है? अभी तो आप परेशान मत होइए, ठीक है, डिपॉजिटर का मनी बिल्कुल सेफ है। वैसे भी आपको पाँच लाख रुपए की गारंटी तो मिलती है, आरबीआई देते हैं, डीआईसीजीसी, लेकिन अभी टेंशन की बात नहीं है क्योंकि भारत के बैंक अभी अच्छा कर ही रहे हैं, ठीक है। और फाइनेंशियल स्टेबिलिटी जो रिपोर्ट है बोला कि हाँ देखो ग्लोबल स्पिल ओवर और फाइनेंशियल मार्केट की वजह से मुश्किल आएगी, हम हाई रिस्क कैटेगरी में हैं, लेकिन परेशान होने की अभी कोई खास इतनी ज़रूरत नहीं है क्योंकि देखिए अभी तो रेपो रेट बढ़ना नहीं है। अभी आरबीआई जो अपना रेपो रेट जो है वो 6.25% पे ही रखेगा, ठीक है। लेकिन हाँ अभी फेड अपना बढ़ा सकता है, बट मुझे लगता है कि वो बढ़ाएगा नहीं क्योंकि अ, अभी हालात अगर अब उसने रेट बढ़ाए तो और बहुत बड़ी प्रॉब्लम्स हो जाएंगी। तो फेड भी अपना रेट नहीं बढ़ाएगा और आरबीआई भी जो है अपना रेट जो है वो कम ही रखेगा, ज़्यादा रेट बढ़ाएगा नहीं, ठीक है। 6.5% है और ये अनचेंज रखेगा, लेकिन फिर भी दिक्कतें तो हैं। अच्छा, इसका आ, क्या आ, वो है समाधान है? सेव करो जितना ज़्यादा हो सके। Saving is always the key. जितना ज़्यादा सेव हो सके अपना पैसा करो, आप किसी भी, किसी भी दिक्कत से बच जाओगे। तो ये लेक्चर था, I hope आपको पसंद आया होगा। बाकी हमारे कोर्स को आप जरूर अवेल करो। Thank you so much.